नशा मेहनत की करो ताकि बीमारी भी सक्सेस की लगे। जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी इसी युद्ध स्तर पे कर रहे होंगे। छात्रों, हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल। भारतीय भूगोल के बहुत सारे टॉपिक हमने पिछली कक्षाओं में किए हैं। अब जो है आज का सिंचाई से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाते हैं, नहर से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को आज हम इस सत्र में करेंगे। तो आशा करता हूं कि आप अपनी पढ़ाई जारी रखे हैं और ज़्यादा समय ना लेते हुए इस प्रश्न सत्र को प्रारंभ करते हैं। आइए, ये दिखाई दे रहा है आपको भारत, भारत का भूगोल हमारा विषय चल रहा है। सिंचाई एवं नहर से जो प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, उन प्रश्नों को आज हम इस सत्र में देखेंगे। तो कुछ इस प्रकार पहला प्रश्न है हमारा छात्रों, भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है? ठीक है, तो याद रखना है पंजाब जो है भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार प्रतिशत वाला राज्य जो है आपका पंजाब है। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए, प्रश्न क्रमांक दो है हमारा, कूट पे आधारित है। इस प्रकार से भी प्रश्न हमें करने चाहिए जिससे कि वन डे एग्जाम में अगर पूछा जाए इसे तो हम उसको आस-, आसानी से बना सकें। ठीक है, तो आइए देखते हैं। प्रश्न क्रमांक दो है हमारा, सूक्ष्म सिंचाई की पद्धति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, ओके, देखते हैं। आइए, मृदा से उर्वरक पोषक हानि कम की जा सकती है। बिल्कुल, सूक्ष्म सिंचाई से आपका धीरे धीरे सिंचाई की जाती है, इसमें थोड़े थोड़े पानी की मतलब थोड़ी थोड़ी पानी की मात्रा डाल के सूक्ष्म सिंचाई का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि आपका, अ, उर्वरक की जो क्षमता है वो आपका घटती नहीं है। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से याद रखना है। डिटेलिंग क्लास जो है आप और देखें अच्छे तरीके से तो और समझ में आया। आइए हम प्रश्न करते हैं अभी। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। यह वर्षाधीन खेती की सिंचाई का एकमात्र साधन है। ओके, ऐसा तो नहीं लगता। चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एकमात्र साधन तो नहीं है, बहुत सारे माध्यम है आपका। P W T, P W P आपका सिंचाई मेथड जो होता है उसमें जो है आपका, आपका वर्षा का जल, सॉरी आपका मतलब जल का संरक्षण किया जाता है, भूमिगत जल का। तो इस प्रकार से हम याद रख सकते हैं। तो ये तो नहीं है, ठीक है, एकमात्र नहीं है। ठीक, इसके कुछ कृषि क्षेत्रों में भौम जल स्तर को कम होने से रोका जा सकता है। बताया भूमिगत जल जो होता है उससे इससे आपका संरक्षित होता है, बचता है। ठीक है, तो इस प्रकार से एक और तीन जो है इसका सही आंसर होगा, दिखाई दे रहा है आपको। ठीक है, तो इस प्रकार से डील करना है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है छात्रों हमारा, प्रश्न क्रमांक तीन, भारत में नलकूप एवं कूप से सिंचित अधिकतम क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है?
याद रखिएगा, भारत का कुल सिंचाई, सिंचित सिंचित सिंचाई क्षेत्र का 28 प्रतिशत जो है उत्तर प्रदेश जो है अकेला जो है संवहन करता है। ठीक है, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश होगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक चार है हमारा, जीवन रक्षक अथवा बचाव सिंचाई इंगित करती है। ठीक है, तो ये होगा आपका पीडब्ल्यूपी सिंचाई। ठीक है, इसका डिटेलिंग में पढ़िए, मेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्षेत्र है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे कहा जाता है? यह याद रखिएगा सर आर्थर कॉटन को आपका दक्षिण भारत का सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत कहा जाता है। ये आपका ब्रिटिश काल में इरिगेशन इंजीनियर थे। ठीक है, तो वो वहाँ का बहुत उद्धार किए सिंचाई के दृष्टिकोण से, तो आपका इसे लेना है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक छह है हमारा, भारत की सिंचाई क्षमता का सर्वाधिक भाग पूरा होता है। ओके, देखते हैं, वृहद परियोजनाओं से, लघु एवं वृहद परियोजनाओं से, लघु परियोजनाओं से या मध्यम परियोजनाओं से। याद रखिएगा, बताया मैं, लघु परियोजना जो है भारत में सबसे ज़्यादा है, इसी से ही आपका सिंचाई क्षमता का सर्वाधिक भाग लेता है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं आगे। प्रश्न क्रमांक सात है हमारा, मंगलम सिंचाई परियोजना कहाँ है? याद रखिएगा आपका केरल में। कहाँ है आपका? केरल में है। आइए आगे बढ़ते हैं। ये वाला प्रश्न आप लोग को कराया हूँ, ठीक है, तो ये जो है बहुत सारे परीक्षाओं में भी आपका पूछा गया है। ठीक, यहाँ मेंशन नहीं है, अलग बात है। सारण सिंचाई नहर निकलती है, तो याद रखिएगा आपका ये होगा इसका आंसर, सारण सिंचाई परियोजना गंडक से निकलती, गंडक नदी से। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक नौ है, इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल। पिछली कक्षाओं में इंदिरा गांधी नहर के बारे में बहुत अच्छी तरह से जाना हमने। ठीक है, राजस्थान को क्या बना दिया, ये जीवन रेखा के रूप में मानी जाती है। ठीक है, तो क्या है प्रश्न, इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल कहाँ से है? याद रखिएगा हरिके बैराज से। ठीक है, आपका हरिके बैराज से। तो इसमें कौन कौन सी नद, नदी जो है आपका मिलती है, तो व्याज व्यास नदी, सतलज नदी नदी है ना, ये सब नदी यहाँ पर मिलती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए पिछली कक्षाओं में हमने पढ़ा है इसके बारे में। आइए प्रश्न क्या है दिखाई दे रहा है, इंदिरा गांधी नहर जल प्राप्त करती है। देखो मिल गया यह प्रश्न, दिखाई दे दिया। व्यास, चिनाब, रावी, सतलज, तो व्यास से भी मिलता है, रावी से भी मिलता है, या सतलज और व्यास जो है हरिके बैराज में, और रावी का कुछ जल स्तर जो जल क्षेत्र जो है आपका हरिके बैराज क्षेत्र में जाता है। तो क्या हो जाएगा, एक तीन चार दिखाई दे रहा है कहीं, एक तीन चार बिल्कुल सही है आंसर। ठीक है, तो इस प्रकार से डील करना है, पढ़ना है इसके बारे में डिटेल अच्छी तरह से। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न भी लगाते जाइए और डिटेल भी अच्छी तरह से याद करते जाइए। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक ग्यारह है, विश्व की सबसे पुरानी व विकसित नहर व्यवस्था भारत में कौन सी है? देखिए ये है उन्नीस सौ 1927 में बना है गंगा नहर, ठीक है, 1927 में के दशक में, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक 12 है हमारा, निम्नलिखित नहर प्रणालियों में किससे बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है? ठीक है, तो याद रखना है त्रिवेणी नहर, ठीक है, ये होगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, आइए। और आपको बिहार के बारे में बताया था पिछले वीडियो में कि बिहार का शोक किसा किसे कहा जाता है, तो कोसी नदी को कहा जाता है। अपने मार्ग परिवर्तन के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार से रिवाइज करते जाना है दिमाग में। हरियाली योजना संबंधित है, बिल्कुल ये जल प्रबंधन से संबंधित है, मृदा प्रबंधन से नहीं है, वायु प्रबंधन से नहीं है, फसल प्रबंधन से नहीं है, तो किससे? जल प्रबंधन से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक चौदह है हमारा, बकिंग बकिंघम नहर स्थित है, ठीक है, देखते हैं, कलिंग तट पर, मालाबार तट पर, कोरोमंडल तट पर, कच्छ तट पर। याद रखिएगा तमिलनाडु और आपका आंध्र प्रदेश, ये क्षेत्र में आपका बकिंघम नहर परियोजना सिंचाई के लिए बनी है, जो कि कोरोमंडल तट पे है। कोरोमंडल तट बताया हूँ, तट वाले क्षेत्र में तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश वाला क्षेत्र, केरल वाला जो है आपका कहलाएगा मालाबार, उस मालाबार, उसके ऊपर आपका कोंकण तट, ठीक है, तो इस प्रकार से है। काठियावाड़ काठियावाड़ा तट जो है आपका गुजरात वाले क्षेत्र में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल ये सारे तथ्य दिमाग में सेट होना चाहिए, मैप से पूरा पहुंच जाना है सारी जगह। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक पंद्रह हमारा, कौन सा समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? ठीक है जी, आइए देखते हैं। जम्मू कश्मीर, हरियाणा, पंजाब नहीं करते, मतलब हरियाणा पंजाब करते हैं, भाखड़ा नांगल से आपका ये होगा इसका आंसर, ठीक है, ये होगा इसका आंसर हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से समझना है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना जल शक्ति उत्पादन क्षेत्र है? याद रखिएगा शिव समुद्रम, ठीक है, 1902 में बना है। शक्ति उत्पादन मतलब विद्युत उत्पादन क्षेत्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। कावेरी नदी के जल बंटवारे का विवाद किन राज्यों से संबंधित है? तमिलनाडु, कर्नाटक बिल्कुल है इससे, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल बिल्कुल है तीनों से, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, गुजरात ये कहाँ से आ गए? ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल तथा पुदुचेरी ये तीनों जो है, सॉरी चारों जो है आपका, इसका आंसर होगा, इसका आंसर डी होगा, ठीक है। तो इस, कुछ इस प्रकार से डील करना है क्वेश्चन को। आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न क्रमांक अट्ठारह है, भारत के किस राज्य में नागार्जुन सागर परियोजना है? ठीक है, तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में आपका नागार्जुन सागर परियोजना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न क्रमांक उन्नीस है हमारा, हीराकुंड बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? ठीक है, छत्तीसगढ़ वाले आंसर दो, उड़ीसा वाले आंसर दो, ठीक है। तो किसमें है? महानदी में, भारत का सबसे लंबा आपका बांध, ठीक है, उड़ीसा के लिए शोक कहलाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक बीस है हमारा, चंबल नदी कपर पर हो गई, ठीक है। ओहो, फिर नाराज हो गए ये, मत हो भाई, आप ऐसी रहो, टेंशन मत लो, है।
ओके, पर होगा वो। कौन सा बांध निर्मित है चंबल नदी में? देखिए इंदिरा सागर, सरदार सरोवर, गांधी सागर, भाखड़ा, भाखड़ा बांध, ठीक है। तो इसका बिल्कुल इंडिविजुअल आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। गांधी सागर जो है आपका चंबल नदी पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं, आइए। टिहरी जल विद्युत परियोजना निम्नलिखित में से किन नदियों पर बनाई गई है? अभी बताया था, सॉरी पिछली वीडियो में बताया था, भागीरथी एवं अलकनंदा, भीलगंगा, अलकनंदा नहीं होगा, ठीक है। भागीरथी एवं भीलगंगा नदी में क्या है आपका? टिहरी बांध, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। तलैया बांध इस नदी पर स्थित है, बिल्कुल याद रखना है, दामोदर नहीं लगाना, ये आपका बराकर नदी पिछली कक्षा में बताया हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ओके, भाखड़ा नांगल बांध किसमें है? सतलज नदी, पढ़े हो ना। हीराकुंड किसमें है? महानदी पे है। पहले ए का फोर देख लो कहाँ कहाँ है, ये दो में है। ओके, हीराकुंड महानदी में, तो बी का थ्री, बी का थ्री, यही होगा इसका आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। इस प्रकार से आंसर लेना है, मिलाते भी जाइए साथ में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक 24 है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के आधुनिक भारत के नहीं होगा, को होगा ये, ठीक है। आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा? ठीक है, तो याद रखिएगा हमारे पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जी ने आपका इसे क्या कहा था? Temple of, temple of a modern India, ठीक। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक 25 है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? ठीक है, तो याद रखिएगा तुलबुल परियोजना किसमें है? झेलम नदी में, ठीक है। अब इस प्रकार से ये हमारा आज का सिंचाई एवं नहर से जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को इस सत्र में हमने किया। लास्ट वीडियो में जो प्रश्न पूछा गया था वो कुछ इस प्रकार से है। बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया था, मैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। और साथ ही आज का जो प्रश्न है वो कुछ इस प्रकार से है, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं। सूची एक नदी घाटी योजना और सूची दो नदी से कूट के आधार पर मिलाइए, ठीक है। तो इस प्रकार से ये आपका दिख, दिख रहा है आपका शिव समुद्रम, मैं क्यों बताऊं, ठीक है, आपको बनाना है, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। आशा करता हूं आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी और इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद।